नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम ये टिक्की बनाना सीखेंगे। इसको आप अलग अलग प्रोजेक्ट्स में यूज़ कर सकती हैं, जैसे थाल cover, cushion cover, TV cover या और भी किसी भी प्रोजेक्ट्स में यूज़ कर सकती हैं। इसे बनाने के लिए मैंने 1.75 mm का क्रोशिया लिया है। आप अपने धागे के हिसाब से क्रोशिया ले लें। और इसे बनाने के लिए मैंने 3 प्लाई का धागा यूज किया है और इसका डायामीटर जो है लगभग 5 इंच का है। तो आइए इसे बनाना सीखते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। ये धागा लेंगे हम, इसको इस तरह से उंगलियों पर घुमाएंगे और पीछे की तरफ ले जाएंगे। अब हम क्रोशिया लेंगे, नीचे से निकालेंगे और पीछे वाले धागे को हम आगे कर लेंगे इस तरह से, और इन दोनों को हम खींच देंगे। तो ये हमारी नोट बन के तैयार हो जाएगी। अब हम यहाँ चेन बनाएंगे। तो चेन के लिए धागा घुमाएंगे और इसमें से निकाल देंगे। ये हमारी एक चेन बन जाएगी। दूसरी चेन धागा घुमाएंगे और इसमें से इस तरह से निकाल देंगे। तो ये दो चेन बन के हमारी तैयार हो गई। 1 2 3 4 5 6 7। ये हमने 7 चेन बना के तैयार की हैं। फर्स्ट वाली चेन में हम इसको स्लिप स्टिच के साथ लॉक कर देंगे। अब हम एक की चेन बनाएंगे और इस thalposh में बहुत सारे पफ बनेंगे। तो इसके लिए मैं आपको पफ बनाना बता देती हूँ कि पफ कैसे बनाते हैं। तो इस धागे को हम इस तरह से बड़ा करेंगे और यहाँ उंगली रख लेंगे। फिर हम धागा घुमाएंगे, इसको भी हम उंगली के नीचे लगाएंगे और फिर इस रिंग में हम क्रोशिया डालेंगे। इस तरह से धागा लपेटेंगे, वापस लेंगे और फिर इसको भी हम उंगली के नीचे कर लेंगे ताकि हमारा पफ जो है बड़ा छोटा ना हो। तो ये एक हो गया। ये 3 फंदे हैं, वैसे हम इसको एक में काउंट करेंगे। 1 2 3 4 5। ये हमने 5 बार धागा घुमाया है। अब इस धागे को हम इस तरह से पकड़ेंगे, क्रोशिया पर धागा लपेटेंगे और एक साथ निकाल देंगे। जो पकड़ के रखा है उसको भी हम क्रोशिया पे लेंगे, इस तरह से धागा लपेटेंगे, इसमें से निकाल देंगे। फिर हम दोनों में से निकाल देंगे।
अब हम आगे जाने के लिए 2 की चेन बनाएंगे, 1 2। ये हमारा पफ बन के तैयार हो गया है। अब हम दूसरा पफ भी इसी रिंग में बनाएंगे। इस तरह से क्रोशिया डालेंगे रिंग के अंदर, धागा घुमाएंगे, वापस लेंगे, फिर हम उंगली के नीचे लगाएंगे इनको इस तरह से। 2 3 4 5। इसको इस तरह से पकड़ेंगे, धागा लपेटेंगे क्रोशिया पे और एक साथ निकाल देंगे। जो पकड़ के रखा है उसको भी हम क्रोशिया पे लेंगे, इसमें से निकाल देंगे, फिर दोनों में से निकाल देंगे और फिर 2 की चेन, 1 और ये 2। अब ये हमारे 2 पफ बन के तैयार हो गए। हमें टोटल 8 पफ बनाने हैं। बीच में जैसे ये पफ, बीच में 2 की चेन, फिर पफ, इसके बाद फिर 2 की चेन, इसी तरह से हमें टोटल 8 पफ बना के तैयार करने हैं। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने 8 पफ बनाए हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8। अब हम इसको 2 चेन बना लिए हमने, जैसे हमने हर पफ के बीच में बनाई है। अब ये जो पफ है हमारा फर्स्ट जो पफ है, इसके ऊपर हम इसको इस तरह से स्लिप स्टिच के साथ लॉक कर देंगे। अब एक इसमें हम जाली में जो फर्स्ट जाली है इसमें हम इस तरह से सिंगल क्रोशिया कर दिया, एक की चेन बना दी। अब हम इसके ऊपर इस तरह से धागा खींचेंगे और फिर हम यहाँ पफ बनाएंगे इसी जाली में। 1 2 3 4 5। ये हमने 5 बार धागा लपेटा है। अब इस धागे को हम इस तरह से पकड़ेंगे और इस क्रोशिया पर घुमाएंगे और एक साथ निकाल देंगे। फिर जो पकड़ के रखा है उसको भी हम क्रोशिया पर लेंगे, धागा घुमाएंगे, 2 हो गए, दोनों में से हम एक साथ निकाल देंगे। अब हम एक की चेन बनाएंगे और धागा घुमाएंगे और दूसरा पफ भी हम इसी में बनाएंगे। फर्स्ट वाली जाली में 1 2 3 4, 5। इस तरह से घुमाएंगे, एक साथ निकालेंगे। जो पकड़ के रखा है उसे भी लेंगे क्रोशिया पे। ये 2 हो गए, दोनों में से एक साथ निकालेंगे। अब हम आगे जाने के लिए 2 की चेन बनाएंगे, 1 2, और ये दूसरी वाली जाली में हम इसी तरह से 2 पफ बनाएंगे। अब ये नीचे वाले राउंड में हमने हर पफ के बीच में 2 की चेन बनाई थी, इसलिए हमारी ये जाली बनके तैयार हो गई है इनमें बीच में। तो अब हमें हर जाली में 2 पफ बनाने हैं जैसे हमने ये बनाए हैं, और इन दोनों के बीच में एक की चेन बनानी है, 2 पफ बीच में एक की चेन। अब हम अगली जाली में जाएंगे तो उसके जाने के लिए 2 की चेन बनाएंगे, तो बीच में एक चेन और आगे जाने के लिए 2 चेन बनाते हुए अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम इसको लॉक करेंगे। लॉक करने से पहले 1 2, जैसे हमने हर बार बनाई है 2 की चेन। अब हम ये जो फर्स्ट पफ है इसी के ऊपर हम लॉक करेंगे स्लिप स्टिच के साथ। अभी इनके बीच में जो एक की चेन बनाई थी हमने, इसमें हम एक सिंगल क्रोशिया करेंगे। अब इसको बड़ा करेंगे और इसी एक की चेन में हम पफ बनाएंगे इस तरह से। 1 2 3 4 5, इसको पकड़ के रखेंगे, एक साथ निकाल देंगे। जो पकड़ के रखा है उसको भी क्रोशिया पे लेंगे, इस तरह से निकालेंगे, दोनों में से एक साथ निकाल देंगे। अब एक की चेन बनाएंगे और दूसरा पफ भी हम इसी जाली में बनाएंगे। धागा घुमाएंगे, 1 2 3 4 5, एक साथ निकालेंगे, दोनों में से निकाल देंगे। अब हम पहले 2 की चेन बनाई थी, अब हम इसके ऊपर 3 की चेन बनाएंगे इधर जाने के लिए। 1 2 3। ये हमने जो नीचे वाले राउंड में 2 पफ बनाए, 2 पफ के बीच में एक की चेन बनाई थी, उसमें हमने 2 पफ बनाए और बीच में एक की चेन बनाई है। अब आगे जाने के लिए जो 2 की चेन बनाई थी, हमने 3 की चेन बनाई है। अब हम आगे बनाते हैं, तो ये जो 2 की चेन है इसमें हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से क्रोशिया डालेंगे, धागा लपेटेंगे, वापस लेंगे और दोनों में से निकाल देंगे। ये हमारा सिंगल क्रोशिया बन जाएगा। अब हम 3 की चेन बनाएंगे, 1 2 3, ये 3 की चेन बनाई हमने और ये जो 2 पफ बने हुए हैं इनके बीच में हम पफ बनाएंगे।
1 2 3 4 5, एक साथ निकाल देंगे, बीच में एक की चेन और दूसरा पफ भी हम इसी जाली में बनाएंगे। ये जो हमारे नीचे वाले राउंड में दो पफ बने हुए हैं, इनके बीच में हमने एक की चेन बनाई थी, तो उस एक की चेन में हमने दो पफ बनाए और बीच में एक की चेन। फिर आगे जाने के लिए जो दो की चेन थी नीचे, उसमें हमने तीन की चेन और एक सिंगल क्रोशिया, फिर तीन की चेन और फिर अगले पफ के बीच में जो एक की चेन है उसमें हमने फिर दो पफ बनाने हैं और एक की चेन। इसी तरह से सिंगल क्रोशिया, तीन की चेन, सिंगल क्रोशिया और दो पफ के बीच में एक की चेन बनाएंगे और राउंड कंप्लीट करेंगे। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम इसको लॉक करेंगे। तो ये जो फर्स्ट पफ है इसी के ऊपर हम स्लिप स्टिच के साथ लॉक करेंगे इस तरह से। अब ये जो जाली है बीच में, इसमें हम एक सिंगल क्रोशिया करेंगे, एक की चेन लेंगे और इस तरह से बढ़ाएंगे और इसी जाली में जो पफ के बीच में एक की चेन है इसी में हम पफ बनाएंगे। 1 2 3 4 5, इसको पकड़ेंगे धागे को, एक साथ निकाल देंगे और जो पकड़ के रखा है उसको भी क्रोशिया पे लेके दोनों में से एक साथ निकाल देंगे। एक की चेन और दूसरा पफ भी हम इसी जाली में बनाएंगे। 1 2 3 4 5, दोनों में से एक साथ निकाल देंगे। अब हम इधर जाने के लिए पहले हमने 3 की चेन बनाई थी, अब हम 4 की बनाएंगे। 1 2 3 4, 4 की चेन बनाई और ये जो सिंगल क्रोशिया बना हुआ है इसी के ऊपर हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। ये जो हमारा सिंगल क्रोशिया बना हुआ था इसी के ऊपर हम सिंगल क्रोशिया बनाया है। अब हम 4 की चेन बनाएंगे। 1 2 3 4 और ये जो दो पफ बने हुए हैं इनके बीच में जो एक की चेन है इसी में हम पफ बनाएंगे। 1 2 3 4 5, एक साथ निकाल देंगे दोनों में से एक साथ एक की चेन और दूसरा पफ भी हम इसी जाली में बनाएंगे। ये जो हमने नीचे वाले रो में दो पफ बनाई थी और बीच में एक की चेन बनाई थी, अब उसी एक की चेन में हम दो पफ बनाएंगे और बीच में एक की चेन सेम तरीके से। अब यहाँ जो 3 की चेन ली थी हमने, अब हम ऊपर 4 की चेन बनाएंगे और सिंगल क्रोशिया के ऊपर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और फिर 4 की चेन और फिर ये एक पफ, बीच में एक की चेन और फिर दूसरा पफ भी इसी जाली में। इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए हम अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम इसको लॉक करेंगे। अब ये जो राउंड हमारा कंप्लीट होने के बाद ये जो लास्ट में हमने 4 की चेन बनाई है, इसको हम स्टार्टिंग वाला जो पफ है पहला, इसके ऊपर हम स्लिप स्टिच के साथ लॉक कर देंगे इसको इस तरह से। अब हम ये लॉक के बाद एक की चेन बनाएंगे और इस धागे को यहीं कट कर देंगे। अब ये जो कटा हुआ धागा था इसको आप सेट कर लें। ये टिक्की बनके हमारी तैयार हो गई है। आपको मेरी वीडियो और मेरे समझाने का तरीका पसंद आया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.